और आज का हमारा topic है confident टाइरो सीनेमिया जो होता है वह body के अदर basicly 2 طūpes एक है टाइरोसिनेमिया 1 या फिर टाइरोसिनोसिस क्याते हैं और सेकेंड है आपका ट्रायोसिनेमिया 2 या फिर रिचनर हनहार्ट सिंड्रोम तो सबसे पहले हैं ट्रायोसिनेमिया 1 देखेंगे यह आपको बिसिकली होता है दो इंजाइम के डिफिशेंसी से पहला है फुमेर लेकिन रेर डिसीज है और इसमें बेसिकली आपका लिवर फेल हो जाता है रिकेट्स की प्रॉबलम होती है और रिनल ट्यूबलर डिसफंक्शन हो सकता है या फिर पॉली नूरोपैथी हो सकती है ताइरोसीन जो और उसके मेटाबोलाइट्स या फिर बहुत सारे अधर अधर कैबच लाइक ओर्डर डिवलाप हो जाता है और कभी-कभी लिवर फेलियर की वज़े से डैथ हो सकता है एक साल के अंतर ठीक और इसका बेसिक ट्रीट्मेंट है कि आप ताइरोसीन, फिनाइन, अदनीन, और मैथियोनीन रिच लो रिच डाइट अगर आप देते हैं तो आ कि आपका टाइरोसीन ट्रांस अमिनेज इंजाइम की डिफेक्ट की वज़े से होता है और इसमें आपका जो पैथवे होता है टाइरोसीन का डिग्रेडेशन का वह आपका ब्लॉक हो जाता है जिसकी वज़े से टाइरोसीन जो होता है वह एक्कुमलेट होने लगता है और वो different pathway से आपको metabolize फॉर्म करता है जैसे कि P-Hydroxy Phenyl Pyrovate, P-Hydroxy Phenyl Lactate, Phidroxy Phenyl Acetate, Acetyl Tyrosine और Tyramine जो कि उसके साथ ही टायरोसीन के साथ ही आपको यूरीन के दो एलिमिनेट होते हैं इसमें बेसिकली आपको skin lessons develop होते हैं जो कि dermatitis कह सकते हैं आई lessons होते हैं मतलब आई जो होती है उसमें घा हो जाता है कभी-कभी mental retardation भी हो जाता है लेकिन वह बहुत rare chances है और जो coordination होता है patient का वो कही न कहीं disturbed हो जाता है अगर neonatal tyrosinemia की बात करें तो इसमें आपका अगर मतलब इंफैंट में P-hydroxy phenyl pyruid dioxygenase enzyme absent होता है तो क्या कहते हैं कि infant में आपको यह tyrosinemia डवलप होता है लेकिन यह एक अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले थैंक्यू फर वोचिंग